आज हम आपके साथ बहुत ही टेस्टी रेसिपे शेयर करने जा रहें अंडे की बुर्जी की आइए चलते बनाने ये उसकी सामगरी है ये एक शिमला मेज है दो बड़े टमाटर हैं दो हरी मीरच है और ये तीन से चार छोटी मीडियम साइज की प्यास है आइए चलते बनाने है यह हमने चार बड़े अंडे ले लिए और इसको हम फोड़के फेट लेंगे है कि को एक बावल में फेट लेंगे मिलाकर और उसके बाद हम अपनी अंडे की बुर्जी बनाना रेडी करेंगे अब अब जाल देंगे और नमक फाथ रोके डालेंगे तो कि हम अभी जो मसाला बनाएंगे उसमें भी नमक लालेंगे इसको अच्छे प्यट लिए हमाइए अंडा फिट के रेडी हो गया आईए चलते इसको बनाने हमाँ पैन में तेल गरम हो गया है इसमें हम थोड़ी त कड़क तो जह हम ये वैजटे में टक मी नमक हो गशानी है अब हम इसमें टोमाटबा हुए ह मछी को डालेंगे ये वर्指 त시को शुखे मसाले और ये तेलने नमकी टोमाटबा थेंगे धूज होटालेंगे अधा टीस्पून सुखिलाल मिर्च पिसी हुई और ये एक चमच के खरीब धनिया और ये एक अधा चमच जो है हरीमेज और लसन का पेस्ट में सब डाल के हमच्चे से भून लेंगे इसको और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताके मैं मसाले जले ने मसाला दे भींगया टमाटा अच्छे से गल गए अब इसमे ने डाल देंगे खोड़ेगे इसको भी गला लेंगे अलका सा मारा मसाला एक दम रेडी हो गए है हमरा मेर्ज भी हल्की की गल गई है अब हम इसको इसमे अपने अंडे फेट के रखे थे इनको धीरे धीरे डालेंगे और चलाते रहेंगे अच्छा साथ मिलाते रहे हैं मसाले के साथ बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है अब बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं इसको आप ब्रेट के साथ बन के साथ आठे के साथ किसी के साथ इस सब्सक्री बहुत ही जायकेदार होता है कि अच्छी बना के बिट्रों को दे दिए लेंग्स में बिट्रों से खाते हैं इसे करके मिर्फ करिए फेस को बूहिते रही है कि अच्छी बनके रेडी हो गया है अब इस पर हम यह घरा मसारा डाल देंगे थोड़ा सा और पसूरी मेती थोड़ी डालेंगे कि अब बहुत यची खुछ भूआती है इसको मिस कर देंग अच्छ अच्छ शर्वार्ण मारी अंडभ भुडी बनके रेडी हो गई जे अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो इसे लाइक और शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब को लिए थैंक्यू